Welcome to my YouTube channel. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे heredity and evolution. Heredity and evolution में हम बात करेंगे Monohybrid Cross क्या होता है। Monohybrid Cross के बारे में किसने बताया था? मेंडल ने बताया था। मेंडल ने एक्सपेरिमेंट किसके ऊपर किया था? पी के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। उन्होंने जब पी के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था तो उन्होंने दो क्रॉस दिए थे, एक दिया था Monohybrid Cross, एक दिया था Dihybrid Cross. बट हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ Monohybrid Cross के बारे में ही डिस्कस करेंगे। The inheritance of one pair of contrasting characteristic, tallness and the dwarfness of the pea plant. इसमें क्या बताया? इसमें ये बताया गया कि सिर्फ और सिर्फ one pair of contrasting character का ट्रांसफर होना, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं Monohybrid Cross. मोनो का मतलब नाम से पता चला सिंगल, सिंगल। तो इसमें सिंगल क्या है? स्टेम की हाइट। मेंडल ने क्या लिया था? स्टेम की हाइट ली थी। स्टेम, कुछ स्टेम की हाइट कैसी होती है? टॉल होती है। कुछ स्टेम की हाइट कैसी होती है? डॉर्फ होती है। कुछ की कैसी होती है? टॉल होती है। कुछ की कैसी होती है? डॉर्फ होती है। तो सिर्फ और सिर्फ एक ही कैरेक्टर लिया। कौन सा कैरेक्टर लिया है? स्टेम हाइट के बेस पे मेंडल ने Monohybrid Cross की डिस्कवरी की थी। और उन्होंने कैरेक्टर कौन कौन सा लिया था? एक लिया था टॉलनेस लिया था, दूसरा क्या लिया था? डॉर्फनेस लिया था। तो one pair of contrasting character है, इसीलिए इसे क्या बोला जाता है? Monohybrid Cross. इन्होंने Monohybrid Cross को on the basis of law of segregation, law of segregation के बेस पे इन्होंने Monohybrid Cross के बारे में डिस्कवरी की थी, बताया था। अब ये लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या होता है? लॉ ऑफ सेग्रीगेशन का मतलब होता है गैमेट के फॉर्मेशन के समय जब जो है सेग्रीगेशन होता है, कैरेक्टर का जब सेग्रीगेशन होता है, मीन्स कैरेक्टर जो पेरेंट्स उनके ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर हो रहे हैं, तो ये क्या होगा? कैरेक्टर का जब सेग्रीगेशन होगा तभी तो कैरेक्टर पेरेंट्स उनके ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर होंगे। उसी को क्या बोलते हैं? उसी को बोलते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो मेंडल ने Monohybrid Cross पे सिर्फ और सिर्फ स्टेम हाइट के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। स्टेम की हाइट क्या ली थी? टॉल लिया था और एक डॉर्फ लिया था। तो Monohybrid Cross में one pair of contrasting character लेके मेंडल ने क्रॉसिंग की थी। हम भी क्रॉसिंग करके देखते हैं कि इसका फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो क्या आता है। हम टॉल के लिए लेंगे और डॉर्फ के लिए कौन कौन सा कैरेक्टर लेंगे? टॉल के लिए लेंगे कैपिटल टी कैपिटल टी। याद रखना, जो कैरेक्टर हम टॉल के लिए लेंगे उसी का जस्ट अपोजिट कैरेक्टर हम क्या लेंगे? डॉर्फ के लिए लेंगे। अगर हमने यहाँ लिख दिया कैपिटल टी कैपिटल टी और डॉर्फ पे लिख दिया डब्ल्यू डब्ल्यू लिख दिया, तो क्या होगा? कैरेक्टर प्रॉपरली सेग्रीगेट नहीं हो पाएँगे, कुछ भी मतलब रिजल्ट जो आएगा हम उसको आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाएँगे एक्चुअली रिजल्ट किस चीज़ का आया है। तो हम टॉल के लिए क्या लेंगे? Capital T capital T. Dwarf के लिए क्या लेंगे? Small T small T. अब हम क्रॉसिंग करते हैं, हम पुनेट स्क्वायर बना के क्रॉसिंग करेंगे।
ये जो हम स्क्वायर बनाते हैं इस स्क्वायर को क्या कहते हैं, पुनेट स्क्वायर। एक हमने ये लिखा कैपिटल टी, एक ये लिखा स्मॉल टी, एक लिखा capital T small T capital T small T capital T small T. Then इसकी हम क्या करेंगे, सेल्फ क्रॉसिंग कराएंगे। क्या कराएंगे, सेल्फ क्रॉसिंग। यही जो आया था हमारा कैरेक्टर वही हम दोनों साइड लिख के, जैसे ये हो गया capital T capital T capital T small T, then capital T small T small T small T. अब देखते हैं कि हमारा कैरेक्टर क्या आया है। ये क्या है, प्योर टॉल है। देखो पूरे क्या, पूरे जो है टॉल हैं, यहाँ पे दोनों क्या है, दोनों डोमिनेंट है, तो ये क्या हो गया, टॉल हो गया। इसमें capital T dominant small T recessive. अब जो डोमिनेंट होगा हमेशा वही अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा, तो ये कैपिटल टी अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा, तो ये भी क्या हो जाएगा, टॉल। Then इसमें भी वही कंडीशन, ये भी टॉल, बट इसमें ये दोनों रेसिव हैं। जब कोई डोमिनेंट है ही नहीं तो ये दोनों ही अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेंगे, तो ये क्या हो गया, डॉर्फ। ठीक है, तो फिनोटिपिक रेशियो Monohybrid Cross का फिनोटिपिक रेशियो कितना आता है, तीन कैसे हैं, टॉल हैं, एक क्या है, डॉर्फ है, तो क्या आया, three ratio one. Then next is genotypic ratio. हमें तो इतना दिख गया कि तीन, तीन पेड़ कैसे हैं, बड़े हैं, तीन, एक कैसा है, छोटा है, बस इतना हमें दिख गया। बट उसके जेनेटिक में क्या प्रॉब्लम थी कि पूरी तरीके से वो जो है टॉल है कि जो है थोड़ा बहुत टॉल है, ठीक है, वो तो हमें नहीं दिखाई दे रहा। जो कैरेक्टर हमारी नेकेड आई से नहीं दिखाई देता उसे हम कहते हैं जीनोटिपिक रेशियो। बट जो कैरेक्टर हम देख सकते हैं कि हाँ वो तीन पेड़ छोटे हैं, एक पेड़ कैसा है, तीन पेड़ बड़े, एक पेड़ कैसा है, छोटा है, वो कैरेक्टर हमें दिखाई दे रहा है। बट वो प्योर टॉल है कि हाइब्रिड टॉल है, कि प्योर डॉर्फ है कि हाइब्रिड डॉर्फ है, ये हमें नहीं दिखाई दे रहा। जो कैरेक्टर हमारी नेकेड आई से हमें नहीं दिखाई देता उसे हम कहते हैं जीनोटिपिक कैरेक्टर। अब देखो यहाँ पे ये तो पूरा प्योर तरीके से पूरा प्योर टॉल है, तो ये क्या है, प्योर टॉल है। और ये कैसा है, ये प्योर टॉल तो नहीं है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, hybrid tall. This is hybrid tall. Then ये भी कैसा है, सेम
फिनोटिपिक रेशियो क्या आया था, थ्री रेशियो वन आया था। अब हम जीनोटिपिक रेशियो कैसे निकालेंगे, देखो जीनोटिपिक रेशियो क्या है, प्योर टॉल है, सेम कंडीशन यहाँ पे ये क्या है, हाइब्रिड टॉल है, ये क्या है, हाइब्रिड टॉल है, ये कैपिटल टी है, एक स्मॉल टी है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, हाइब्रिड टॉल। यहाँ पे देखो भी एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी है, तो ये भी क्या हो गया, ये भी हो गया हाइब्रिड टॉल। और ये दोनों ही capital small T small T, तो ये क्या है, प्योर डॉर्फ है। तो वन प्लांट कैसे हैं, प्योर टॉल है, एक प्लांट कैसा है, प्योर टॉल है, दो कैसे हैं, हाइब्रिड टॉल है, और एक प्लांट कैसा है, प्योर डॉर्फ है। तो जीनोटिपिक रेशियो क्या आ रहा है, one ratio two ratio one. Phenotypic ratio क्या आ रहा है, थ्री रेशियो वन।
फिनोटिपिक रेशियो फ़िज़िकल अपीयरेंसेस हमें दिखाई दे रहा है तीन पेड़ कैसे हैं, बड़े हैं, एक कैसा है, छोटा है। हमने तो इतना देख लिया कि हाँ तीन पेड़ मेंडल ने देखा कि तीन पेड़ बड़े थे और एक पेड़ कैसा था, छोटा था, हमने नॉर्मली देख लिया। बट अब जीनोटिपिक रेशियो की बात की जाए तो वो किस तरीके से बड़े छोटे थे या सबसे छोटा था वो तो हमें नहीं दिखाई दे रहा है, वो तो उनकी जेनेटिक प्रॉब्लम है ना। तो जो कैरेक्टर हमें नहीं दिखाई दे रहा वो हो गया जीनोटिपिक रेशियो। जो कैरेक्टर हम अपनी नेकेड आई से देख सकते हैं वो क्या हो गया, फिनोटिपिक कैरेक्टर। तो जीनोटिपिक कैरेक्टर एक कैसा था, पूरी तरीके से प्योर टॉल था, उसमें कोई भी कमी नहीं थी, पूरी तरीके से प्योर टॉल था। दो कैसे थे, हाइब्रिड टॉल थे, मीन्स पूरी तरीके से टॉल नहीं थे। और एक कैसा था, एक था प्योर टॉल, वो भी पूरी तरीके से छोटा ही था। तो एक कैसे थे, प्योर टॉल, दो कैसा था, हाइब्रिड टॉल, और एक कैसा था, प्योर टॉल। पेपर में क्रॉसिंग भी पूछी जा सकती है और पेपर में रेशियो भी पूछा जा सकता है। ये भी पेपर में पूछा जा सकता है कि Monohybrid Cross मेंडल के कौन से लॉ पे बेस्ड होता है। तो Monohybrid Cross मेंडल के लॉ ऑफ सेग्रीगेशन पे बेस्ड है। किस पे बेस्ड है? मेंडल का जो Monohybrid Cross है वो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन पे बेस्ड होता है। अब अगर ये पूछा जाए कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या होता है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन का मतलब होता है जब गैमेट का फॉर्मेशन होता है उस समय जो कैरेक्टर सेग्रीगेट होते हैं। सेग्रीगेट का मतलब हो गया अलग अलग होना। अब अलग अलग कैसे होना, मीन्स कुछ कैरेक्टर हम रिसीव करते हैं किससे, अपने पेरेंट्स से, जो हमने कैरेक्टर को रिसीव किया है। जो कैरेक्टर अपने पेरेंट्स से रिसीव कर रहे हैं इसका सेग्रीगेशन कब होगा, गैमेट के फॉर्मेशन के समय ही इसका सेग्रीगेशन हो गया। उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो Monohybrid Cross किस पे बेस्ड होता है, Monohybrid cross law of segregation पे बेस्ड होता है। अब अगर पूछा जाए Monohybrid Cross का फिनोटिपिक रेशियो कितना आता है, थ्री रेशियो वन, और जीनोटिपिक रेशियो कितना आता है, one ratio two ratio one आता है। फिनोटिपिक रेशियो कितना होता है, थ्री रेशियो वन, और genotypic ratio one ratio two ratio one होता है। ये पूरा था हमारा Monohybrid Cross जो कि किस पे बेस्ड होता है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन पे।
Welcome to my YouTube channel. आज के लेक्चर हम डिस्कस करेंगे heredity and evolution. Heredity and evolution में हम बात करेंगे कि Dihybrid Cross क्या होता है। इसके पहले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि Monohybrid Cross क्या होता है, Monohybrid Cross का फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो क्या होता है। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि Dihybrid Cross क्या होता है और इसका मोनो इसका फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो क्या होता है और दोनों क्रॉस के बीच में क्या डिफरेंस होता है। दोनों ही पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर क्वेश्चन जो होता है वो Dihybrid Cross से ही पूछा जाता है। Dihybrid Cross या हम बोल सकते हैं dihybrid inheritance and the law of independent assortment. Dihybrid cross जो था वो किस पे बेस्ड होता है, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट्स पे बेस्ड होता है। ये होता क्या है, Dihybrid, डाई का मतलब हो गया दो, हाइब्रिड का मतलब है जैसे कि दो कैरेक्टर का ट्रांसफर होना, इनहेरिट होना, उसे हम क्या बोलते हैं, Dihybrid इनहेरिटेंस बोलते हैं। The inheritance of two pair of contrasting character that is seed shape and seed colour. अब दो pair of two pair of contrasting character का ट्रांसफर होना, this type of cross is known as dihybrid cross. Monohybrid cross में हमने क्या बात की थी, Monohybrid Cross में सिर्फ और सिर्फ one pair of contrasting character transfer होता था और उस one pair of contrasting character में मेंडल ने क्या लिया था, स्टेम की हाइट ली थी। और इसमें two pair of contrasting character में क्या लिया गया था, सीड का शेप लिया था मेंडल ने और क्या लिया था, सीड का कलर लिया था। अब बार बार हम यही देख रहे हैं कि मेंडल ने सिर्फ और सिर्फ पी के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया, क्यों किया था? पी के ऊपर मेंडल ने एक्सपेरिमेंट इसलिए किया था क्यों, क्योंकि पी की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं और साथ साथ में दूसरा रीज़न ये है कि पी जो मेंडल थे वो जो है नेचर से बहुत ही प्यार करते थे और उन्होंने गार्डनिंग की थी, उनके गार्डन में सबसे ज़्यादा पी की ही वैरायटी थी। तो उन्होंने ये देखा था कि पी की बहुत सारी वैरायटी होती हैं, इसी वजह से मेंडल ने पी के ऊपर ही एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट कर दिया था। तो मेंडल ने दो two pair of contrasting character जो लिए थे वो कौन-कौन से था, सीड का शेप था और सीड का कलर था। सीड का शेप में क्या लिया था, राउंड और रिंकल्ड। कुछ सीड कैसे होते हैं, सबने मटर को देखा होगा, कुछ सीड कैसी होती है, बिल्कुल प्रॉपर राउंड होती, कुछ कैसी होती थोड़ी सी रिंकल्ड होती, मतलब थोड़ी सी ख़राब टाइप की होती हैं, मतलब सुकड़ी हुई टाइप की होती है, तो उसे हम कहते हैं रिंकल्ड। तो सीड का शेप क्या लिया था, राउंड लिया था और रिंकल्ड लिया था, ठीक है। सीड का कलर क्या लिया था, कुछ कैसी होती है येलो होती, कुछ कैसी होती ग्रीन लेती हैं। तो उन्होंने two pair of contrasting character लिए थे, कौन कौन सा लिया था, एक लिया था सीड का शेप, दूसरा क्या लिया था, सीड का कलर। अब हम इसकी भी क्रॉसिंग करते हैं, क्रॉसिंग करने से पहले हम देखते हैं कि क्या इसके लिए एलील्स लिखे जाते हैं। राउंड के लिए हम लेंगे कैपिटल आर कैपिटल आर। अब इसी का जस्ट अपोजिट हम किसके लिए लेंगे, रिंकल्ड के लिए, तो क्या होगा, small R small R. Yellow के लिए क्या होगा, capital Y capital Y. Green के लिए क्या होगा, होगा स्मॉल वाई स्मॉल वाई। हम सबसे पहले इसकी क्रॉसिंग करते हैं, capital R small R, then next is capital Y small Y. ये हमने लिख लिया, capital R capital Y, capital R small Y, then small R capital Y, small R small Y. क्या लिखते, पहले ये लिखते, फिर ये लिखते, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये। इस तरीके से हमने सिंपली क्या कर ली, क्रॉसिंग कर ली। तो दो गैमेट का हाइब्रिड निकल के आ चुका है। अब ये क्या करेंगे, इसको हम इस तरीके से बॉक्स बनाएंगे चार, और क्या करेंगे, ये जो कैरेक्टर आया है एक हाइब्रिड का यही सेम टू सेम कैरेक्टर इधर लिखेंगे और उसके बाद यही सेम टू सेम हम इधर भी लिख देंगे। दोनों साइड वही यही चीज़ लिखेंगे हम, दोनों साइड इसी कैरेक्टर को लिख के उसके बाद क्या करेंगे, क्रॉसिंग करेंगे, फिर देखेंगे कि इनका मोनो, इनका Monohybrid Cross, इनका जो है फिनोटिपिक रेशियो और जीनोटिपिक रेशियो क्या आता है।
हम क्रॉसिंग करते देखते हैं कि, कि हमारा रिजल्ट क्या आता है। एक हाइब्रिड गैमेट का जो है हाइब्रिड हमने इधर लिख दिया, दूसरे गैमेट का हाइब्रिड हमने इधर लिख लिया। अब दोनों के हम आपस में क्रॉसिंग कराते हैं। क्रॉसिंग कैसे कराएंगे? सबसे सिंपल तरीके से हम क्रॉसिंग कराएंगे। एक कैरेक्टर हमने ये लिखा, एक ये लिखेंगे, तो कैपिटल आर कैपिटल आर हो गया, एक ये लिखेंगे, एक ये लिखेंगे, कैपिटल वाई कैपिटल वाई। फिर सेम कंडीशन इसमें भी अप्लाई करेंगे, एक आर ये, एक इसका R, then next capital Y small Y. अब इस तरीके के हम पूरा फिल कर लेंगे। बहुत सिंपल तरीका है सॉल्व करने का। उसके बाद ये लिख लिया capital R capital R capital Y small Y, capital R capital R small Y. इस तरीके के हम क्या करेंगे, अपना पूरा कैरेक्टर लिखेंगे। फिर उसके बाद capital R small R capital Y capital Y, then capital R small R capital Y small Y, then small R small R capital Y capital Y, then small R small R capital Y small Y, then capital R small R capital Y small Y, capital R small R Y Y small small, then small small capital. अब ये हमारा आ गया। अब हमें क्या निकालना है, राउंड येलो कितने होंगे, राउंड ग्रीन कितने होंगे, रिंकल्ड येलो कितना होगा, रिंकल्ड ग्रीन कितना होगा। हम सिंपल तरीके से देखेंगे। कुछ बच्चे होते हैं वो बॉक्स तो बना लेते हैं, मतलब ऐसे ही रट के आते हैं बना लेते हैं, बट कहीं ना कहीं उसकी मिस्टेक भी रहती है। अगर हम काउंट करने बैठेंगे तो प्रॉपर रिजल्ट नहीं आता है। बट हमें क्या करना, हम इस सिंपल तरीके से एक कैरेक्टर इसका लिखो, एक इसका लिखो, एक ये लिखो, एक ये लिखो, फिर सेम कंडीशन अप्लाई करो जैसे इसमें किया था, एक इसके साथ करो, फिर इसके साथ करो, इसके साथ करो, नेक्स्ट इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ। इस तरीके से हम करेंगे, हमारा रिजल्ट भी आ जाएगा, हमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी सॉल्व करने में। अब देखते हैं राउंड के लिए हमने क्या लिखा था, capital R capital R, yellow के लिए small Y small Y, capital Y capital Y. अब ग्रीन के लिए स्मॉल स्मॉल, रिंकल्ड के लिए स्मॉल स्मॉल, येलो के लिए तो वही कंडीशन थी, सबका लिख लेते हैं हम। रिंकल्ड के लिए क्या होगा, यही होगा, ग्रीन के लिए क्या होगा, बस। अब हमें क्या निकालना है, यही सेम, पहले निकालना है राउंड येलो। पहले हम देखते हैं कि राउंड येलो कितना होगा। देखो ये दोनों आर आ रहे हैं, डोमिनेंट है, ये क्या है, ये भी डोमिनेंट है, तो ये क्या होगा, पहले तो ये देखो राउंड हुआ, ये क्या हुआ येलो, राउंड येलो हमें एक मिल गया, ये भी क्या है राउंड, अब येलो, ये कैप-, कैपिटल वाई क्या है, डोमिनेंट है, स्मॉल वाई रिसेसिव है, तो डोमिनेंट अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा, रिसेसिव अपने कैरेक्टर को एक्सप्रेस नहीं करेगा, तो ये भी क्या हो गया राउंड येलो। देन ये भी क्या हो गया राउंड येलो, ये भी क्या हो गया राउंड येलो, ये भी हमारा क्या हो गया राउंड येलो, ये नहीं होगा राउंड येलो, राउंड तो होगा बट येलो नहीं होगा। उसके बाद एक ये भी हो गया राउंड येलो, उसके बाद एक ये हो गया राउंड येलो, ये हो गया हमारा राउंड येलो, देन ये भी क्या हो गया हमारा राउंड येलो। तो कितने आए हम काउंटिंग करते हैं और कहीं राउंड येलो नहीं दिखाई दे रहा है। One two three four five six seven eight One two three four five six seven eight nine, कितने आए? नाइन आए। नाइन हमारे राउंड येलो आ चुके हैं। कितने आए? Nine. Then next is round green. Round के लिए, ग्रीन के लिए इस टाइप का हमें जहाँ भी कैरेक्टर दिखाई देगा वो क्या होगा? राउंड ग्रीन होगा। देखते हैं इस टाइप का कैरेक्टर, देखो एक ये हो गया राउंड ग्रीन, ये हो गया राउंड ग्रीन, और उसके बाद एक ये हो गया राउंड ग्रीन, दो हो गए राउंड ग्रीन, और देखते हैं एक ये हो गया हमारा राउंड ग्रीन, ये भी क्या हो गया? राउंड ग्रीन, और कहीं नहीं दिखाई दे रहा राउंड ग्रीन, तो राउंड ग्रीन कितने हो गए? थ्री हो गए। Then next is wrinkled yellow. Wrinkled yellow के लिए small R small R capital Y capital Y, इस तरीके का एक ये हो गया हमारा रिंकल्ड येलो, और एक ये हो गया रिंकल्ड येलो, एक ये हो गया रिंकल्ड येलो, और कहीं नहीं है रिंकल्ड येलो, रिंकल्ड येलो और कहीं नहीं देखने को मिला। कितने हुए? वन टू थ्री, तो रिंकल्ड येलो भी कितना हो गया? थ्री हो गया। Then next is wrinkled green, बचा ही एक है, तो ये क्या हो गया? रिंकल्ड ग्रीन वन। तो रेशियो क्या आता है? फिनोटिपिक रेशियो Dihybrid क्रॉस का फिनोटिपिक रेशियो क्या आएगा? Nine ratio three ratio three ratio one. नौ कैसे थे? राउंड येलो, थ्री कैसे थे? राउंड ग्रीन, फिर थ्री कैसे थे? रिंकल्ड येलो, और वन कैसा था? रिंकल्ड ग्रीन। तो कितना है ratio? Nine ratio three ratio three ratio one. सिर्फ और सिर्फ हम फिनोटिपिक रेशियो के बारे में ही बात करेंगे, जीनोटिपिक रेशियो के बारे में हम हायर क्लास में स्टडी करेंगे। तो रेशियो कितना आता है फिनोटिपिक रेशियो Dihybrid क्रॉस का? Nine ratio three ratio three ratio one. Welcome to my YouTube channel. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे heredity and evolution. Heredity and evolution में हम बात करेंगे एवोल्यूशन की। एवोल्यूशन एक्चुअली होता क्या है और कौन-कौन से ऐसे एविडेंस मिले थे जिससे हमें ये पता चला था कि ऑर्गेनिज्म का एवोल्यूशन किससे हुआ और कैसे हुआ है। देखते हैं कि पहले एवोल्यूशन का मतलब क्या होता है। It is a sequence of gradual change which take place in the primitive organ over a million of year in which new species are produced. Evolution simple term में अगर हम बात करें चेंजेस, एवोल्यूशन का क्या मतलब होता है? सिंपली चेंजेस हमारी बॉडी में या फिर किसी भी ऑर्गेनिज्म में जो चेंजेस ओरिजिनेट होते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं? उसी को हम बोलते हैं एवोल्यूशन बोलते हैं। एवोल्यूशन का क्या मतलब होता है? एवोल्यूशन का मतलब होता है कि कोई भी प्रिमिटिव ऑर्गन मीन्स जो पुराना ऑर्गन है उससे बहुत सालों साल उसके बाद उसमें जो चेंजेस क्रिएट हुए उससे जो नए ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हुआ, this type of changes is known as evolution. ये जो चेंजेस हो रहे हैं हमारे इन्वायरमेंट में चेंज हो रहे हैं या हमारी बॉडी में चेंज हो रहे हैं या किसी भी एनिमल में चेंजेस आ रहे हैं या किसी भी प्लांट्स में चेंजेस आ रहे हैं, this type of changes is known as evolution. ये जो चेंजेस क्रिएट हो रहे हैं इसी प्रकार के चेंजेस को क्या बोलते हैं? एवोल्यूशन। एवोल्यूशन नाम से पता चला कोई चीज़ नई ओरिजिनेट होना, इवॉल्व होना, ठीक है। तो एवोल्यूशन का क्या मतलब होता है? सिंपल टर्म में हम बात करें एवोल्यूशन का मतलब होता है चेंजेस। क्या होता है? चेंजेस। अब देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे एविडेंस मिले थे जिससे ये पता चला था कि एवोल्यूशन कैसे हुआ। एविडेंस का मतलब हो गया जैसे कि हम बोल सकते हैं कुछ सबूत मिलना, कुछ जैसे कि एनिमल का फॉसिल मिल गया था, उससे हम आइडेंटिफाई करेंगे एनिमल के स्ट्रक्चर के बारे में कि एनिमल दिखता कैसे होगा, उसका स्ट्रक्चर हम ड्रॉ करेंगे। तो यही जो फॉसिल मिलता है अलग-अलग एनिमल्स का, उसे हम क्या बोलते हैं? Evidence for evolution. देखो, some of the important source which provide the evidence for evolution. कुछ ऐसे सोर्स हैं जो ये बताते हैं कि किस तरीके से ऑर्गेनिज्म का एवोल्यूशन हुआ था, जैसे कि होमोलॉगस ऑर्गन हो गया, एनालॉगस ऑर्गन हो गया, फॉसिल हो गया। इन सब से हमें ये पता चला था कि किस तरीके से जो है ऑर्गेनिज्म का क्या हुआ, एवोल्यूशन हुआ है। ये तीन ऐसे एविडेंस हैं, तीन ऐसे सोर्स हैं जो ये बताते हैं कि एनिमल्स का, ये ऑर्गेनिज्म का किस तरीके से एवोल्यूशन हुआ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि होमोलॉगस ऑर्गन क्या होता है। सबसे पहला एविडेंस कौन सा है? Homologous organ provide evidence for evolution. Homologous, homo का मतलब क्या होता है? सेम। होमो का क्या मतलब होता है? सेम। देखते हैं कि होमोलॉगस का मतलब क्या होता है। Those organ which have same basic structure, ऐसे ऑर्गन जिनका स्ट्रक्चर कैसा होता हो, सेम होता, structure is same but different function. Homologous का मतलब हो गया, होमो का मतलब हो गया same, same structure and different function. ऐसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि अगर हम भूल गए कि होमोलॉगस का मतलब क्या होता है, होमो का क्या मतलब हो गया सेम, तो same structure and different function. ऐसे ऑर्गन जिनका स्ट्रक्चर तो सेम होता है बट वो फंक्शन कैसे परफॉर्म करते, अलग-अलग टाइप के फंक्शन को परफॉर्म करते, उन्हें क्या कहते, उन्हें हम कहते हैं homologous organ. Example is four limb of man हो गया, लिजार्ड हो गया, जैसे ऐसे उसमें रेप्टाइल्स आ गए, ठीक है, और भी रेप्टाइल्स हो गए, फ्रॉग हो गया जिसे हम एम्फीबियंस बोलते, बर्ड हो गए, बैट्स हो गए। इन सब का डिज़ाइन, डिज़ाइन सेम है, बॉडी डिज़ाइन क्या है, सेम है, ठीक है, बोन का डिज़ाइन सेम है, बट ये सब क्या करते हैं, अलग-अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं। जैसे बर्ड अपने फोर लिम्ब से कोई और फंक्शन करता है, ह्यूमन बीइंग अपने फोर लिम्ब से कोई और फंक्शन परफॉर्म करते, रेप्टाइल्स अपने फोर लिम्ब से कुछ और फंक्शन परफॉर्म करते, एम्फीबियंस अपने फोर लिम्ब से कुछ और फंक्शन परफॉर्म करते, बट इनका स्ट्रक्चर क्या है, इनका बेसिक स्ट्रक्चर सेम है बट फंक्शन क्या है, डिफरेंट है। तो सबसे पहला एविडेंस कौन सा था, होमोलॉगस ऑर्गन। होमोलॉगस ऑर्गन के बेस पे भी जो है एविडेंस मिला था कि किस तरीके से एवोल्यूशन हुआ। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे थे जिनका स्ट्रक्चर सेम था बट वो फंक्शन अलग-अलग परफॉर्म करते, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं होमोलॉगस ऑर्गन।
The next is analogous organ provide the evidence for evolution. अब एनालॉगस ऑर्गन क्या होता है? Those organ which have different basic structure. Homologous का क्या मतलब था? होमोलॉगस का मतलब था कि उनका बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा? सेम होगा। बट एना का मतलब क्या होता है? डिफरेंट। तो डिफरेंट बेसिक स्ट्रक्चर होगा but similar appearances and performance similar function. Function same होंगे बट स्ट्रक्चर क्या होगा? डिफरेंट होगा। उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम कहते हैं एनालॉगस ऑर्गन। क्या बोलते हैं? Analogous organ. एग्जाम्पल जैसे देखते हैं, wings of insect and birds. दोनों का स्ट्रक्चर तो डिफरेंट होता है बट दोनों का काम क्या है? फ्लाई करने का, उड़ने का काम है। तो दोनों का स्ट्रक्चर क्या होता है? दोनों का स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है बट फंक्शन क्या होता है? सेम होता है। उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम कहते हैं एनालॉगस ऑर्गन। Then next क्या मिला था? दूसरा, फिर तीसरा कौन सा एविडेंस मिला था जिससे हम पता, हम पता किए थे कि इवोल्यूशन कैसे होता है? फॉसिल। फॉसिल से भी आइडेंटिफाई किया गया था कि किस तरीके से एनिमल का इवोल्यूशन हुआ है। The remain of dead animals and plant that live in the remote past are known as fossil. ज़मीन में, मतलब हमारे अर्थ के क्रस्ट में जितनी भी चीज़ें पाई जाती हैं, सेडिमेंट में मीन्स ज़मीन के अंदर जितनी भी चीज़ें पाई जाती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? फॉसिल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फॉसिल बोलते हैं। हम बोलते हैं जितनी भी चीज़ें सेडिमेंट के अंदर पाई जाती हैं, हम बोल सकते हैं अर्थ के अंदर पाई जाती हैं, this is known as fossil. उसे क्या बोलते हैं? फॉसिल। इस तरीके से बहुत सारे एनिमल्स का क्या मिला था? फॉसिल मिला था, जिनसे उनके स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई किया गया है। अब जैसे एग्जाम्पल में अगर हम बात करें, fossil of bird called as Archaeopteryx. Fossil मिला था, किसका फॉसिल मिला था? एक बर्ड का फॉसिल मिला था, जिसे क्या बोलते हैं? आर्कियोप्टेरिक्स बोलते हैं। सम कैरेक्टर, इसके कुछ कैरेक्टर बर्ड से मैच कर रहे थे, कुछ कैरेक्टर कैसे मैच कर रहे थे? रेप्टाइल से। कुछ कैरेक्टर किससे मैच कर रहे थे? बर्ड से। कुछ कैरेक्टर किससे मैच हो रहे थे? रेप्टाइल से मैच हो रहे थे। तो ये बोला जाता है कि बर्ड का एवोल्यूशन किससे हुआ है? रेप्टाइल से हुआ है। बर्ड का एवोल्यूशन किससे हुआ है? रेप्टाइल से हुआ है। Bird is evolve from a reptiles. क्यों? क्योंकि इसके कुछ कैरेक्टर जो है बर्ड से मैच कर रहे थे, कुछ कैरेक्टर रेप्टाइल से मैच करते, बट ज़्यादा से ज़्यादा कैरेक्टर रेप्टाइल से मैच कर रहे थे, इसीलिए बोला जाता बर्ड का एवोल्यूशन किससे हुआ है? रेप्टाइल से। अब हमें कुछ ऑर्गेनिज्म मिले इस अर्थ के अंदर, तभी तो हमने आइडेंटिफाई किया उनके स्ट्रक्चर, और ये भी आइडेंटिफाई किया कि वो दोनों आपस में किस तरीके से उनका लिंकेज होता है, दोनों ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से किस तरीके से लिंक होते, इन सब के बारे में हमने आइडेंटिफाई किया। अब और किसका हमें जो है फॉसिल मिला था? डायनासोर को। डायनासोर को किसी ने नहीं देखा है, सिर्फ और सिर्फ डायनासोर का फॉसिल मिला था, जिससे डायनासोर के स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई किया गया है। और डायनासोर बिलोंग किससे करता है? एक, एक प्रकार का ये क्या है? रेप्टाइल है। क्या है? एक प्रकार का रेप्टाइल है। बस इसका जो है अर्थ के अंदर फॉसिल मिला था, जिससे उसके स्ट्रक्चर को क्या कर दिया गया है? बना दिया गया, बस। और बोला जाता है कि डायनासोर किसमें इवॉल्व हो गए हैं? रेप्टाइल्स में।
किसमें इवॉल्व हो गए? रेप्टाइल्स में। बोला जाता है ये जो हमारे घरों में लिजार्ड रहती हैं, जो हमारे घर में लिजार्ड रहती हैं, वो क्या है? यही डायनासोर जो है किसमें चेंज हो गया? लिजार्ड में चेंज हो गया। ऐसा साइंटिस्ट लोग बोलते हैं, बट अभी इसके बारे में प्रॉपरली आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाई। बट डायनासोर को किसी ने नहीं देखा, सिर्फ और सिर्फ डायनासोर के स्ट्रक्चर को उनका फॉसिल मिला था, उसके बेस्ड पर उनके स्ट्रक्चर को ड्रॉ किया गया है। उसके बाद है एमेनॉइट हो गया, ट्राइलोबाइट हो गया। इस तरीके से बहुत सारे ऑर्गेनिज्म का फॉसिल मिला था, किसी ने उसको देखा नहीं, बस उस फॉसिल के बेस्ड पे क्या किया, स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर दिया। तो क्या हुआ, प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म का फॉसिल मिलने की वजह से क्या हुआ, जितने भी प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म थे उनका फॉसिल मिला, उसके बेस्ड पे हमने क्या किया, एक नए ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन कर दिया। तो क्या हुआ, चेंजेस हुए ना, प्रिमिटिव से क्या हुआ, न्यू ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हुआ। इन दोनों में क्या हुआ, चेंजेस क्रिएट हुए। क्या क्रिएट हुए, चेंजेस क्रिएट हुए। उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को हम कहते हैं एवोल्यूशन। एवोल्यूशन के तीन एविडेंस हमने पढ़े, कौन कौन से, होमोलॉगस, एनालॉगस और फॉसिल।